Hello everyone, WordPress series के इस नेक्स्ट वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं how to install theme, कि WordPress में थीम को कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसके बाद देखेंगे कि कैसे प्लगइन को इंस्टॉल करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने इन दोनों के बारे में अच्छे से समझा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर लिंक आपको दिख रहा होगा, उस पर जाकर देख सकते हैं। एंड दोस्तों, ये सारा जो हम काम कर रहे हैं वो हमारी होस्टिंग पर कर रहे हैं, जो कि हमने Bluehost से परचेज की है। अगर आप भी इसको परचेज करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर आप परचेज कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें करना क्या होगा थीम इंस्टॉल करने के लिए हमें अपने WordPress डैशबोर्ड में आना होगा, जो कि इस तरह से आपको दिखता है। उस पर आने के बाद लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऑप्शन दिखेगा अपीयरेंस का। जैसे आप अपीयरेंस पे माउस ले जाएंगे आपको ऑप्शन दिखेगा थीम्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। थीम्स पर आने के बाद आपको कुछ पहले से प्री डिफाइंड थीम्स दिखेंगी जो आपके लिए अवेलेबल है। जैसे आप देख रहे हैं कि 2021 थीम है, 2019 थीम है, 2020 थीम है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट जब भी आप WordPress को इंस्टॉल करते हैं, ये कुछ थीम्स जो बाय डिफ़ॉल्ट WordPress की तरफ से है वो आती हैं। नई थीम को इंस्टॉल करने के लिए आपको ऐड न्यू पर क्लिक करना है। ये जो बटन है यहाँ पर, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारी थीम्स यहाँ पर दिखेंगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है WordPress की तरफ से, आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाए जा रहे हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं इतने सारी सारी थीम्स अलग-अलग पर्पस के लिए हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि कोई सर्विस या बिजनेस की थीम है, कोई स्टार्टअप की थीम है, कोई पर्टिकुलर किसी you know business oriented theme है, कोई ब्लॉग की थीम है, कोई रेस्टोरेंट एंड कैफे की थीम है। तो इस तरह से बहुत सारी थीम्स या लेआउट आपके लिए अवेलेबल रहती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉपुलर थीम्स पर अगर आप क्लिक करेंगे तो पॉपुलर थीम्स में जाके आप देख सकते हैं कि मोर देन 3900 थीम्स अवेलेबल हैं, जिसमें से आप चूज कर सकते हैं। ये देखिए बहुत सारी थीम्स हैं, आप स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे आपको मिलती जाएगी। मैं पर्सनली जो रिकमेंड करता हूँ वो करता हूँ एस्ट्रा। यहाँ पे आप देख सकते हैं A S T R A। ये जो पर्टिकुलर थीम है ये मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ। इसका रीज़न है क्योंकि ये बहुत ही लाइट वेट थीम है, यानी इसके अंदर website काफ़ी अच्छे से बनती है, काफ़ी स्मूथली रन होती है और इसके अंदर जो फालतू एलिमेंट्स, फालतू मतलब एक्स्ट्रा एलिमेंट्स जो कि website को स्लो करते हैं वो नहीं है, और ये काफ़ी पॉपुलर थीम है। तो अभी के लिए आप ये समझ के चलिए कि आपको जब भी WordPress पे काम करना है तो फ्री थीम में आपको एस्ट्रा को चूज करना है। तो इस थीम को अगर मैं, अगर आप इसको, अगर यहाँ ऑप्शन नहीं दिखे आपको तो आप सर्च बार में भी जाके लिख सकते हैं एस्ट्रा और आपको ये थीम दिखने लग जाएगी। देखिए यहाँ पर एस्ट्रा इस तरह का इसका एक कलर बैकग्राउंड आता है और A S T R A यहाँ पे आता है। दूसरी थीम से कंफ्यूज ना हो, वो एस्ट्रल है, आपको उसको चूज नहीं करना है, एस्ट्रा को करना है। इस थीम को इंस्टॉल करने के लिए आपको एक बटन दिख रहा है इंस्टॉल, इस पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर ये इंस्टॉलिंग लिखा हुआ आ गया है, यानी ये थीम आपके WordPress में इंस्टॉल हो रही है। जी हाँ, ये पर, परफेक्टली इंस्टॉल हो गई है, आप देख रहे हैं इंस्टॉल्ड। अब इसको आपको एक्टिवेट करना है तो क्लिक कीजिए एक्टिवेट पर।
जैसे आप एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे ये थीम आपकी एक्टिवेट हो जाएगी। देखिए पहले जहाँ पर ये नीचे 2021 की थीम हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट एक्टिवेटेड थी, अब हमने एस्ट्रा को एक्टिवेट कर लिया है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो बाकी ये तीन थीम्स हैं इनकी हमें ज़रूरत नहीं है और अब और हमें इनको डिलीट करना है, क्योंकि ऐसा कोई भी चीज़ आप अपने WordPress के डैशबोर्ड में ना रखें जो आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये आपके होस्टिंग के स्पेस को खाते हैं अननेसेसरली और आपकी website के परफॉर्मेंस को भी इम्पैक्ट करते हैं। तो यहाँ से जाके आप इसको डिलीट कर सकते हैं। डिलीट ओके पे क्लिक कीजिए। इसी तरह से बाकी दोनों थीम्स को भी आप डिलीट ओके पे क्लिक कीजिए एंड डिलीट और ओके पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर अब सिर्फ एक ही थीम है हमारे पास जो कि एस्ट्रा है। अगर मैं बात करता हूँ कि यूज़र के लुक की, देखिए जब हमने WordPress इंस्टॉल किया था तो बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा लुक आया था। अब हमने जब एस्ट्रा थीम को इंस्टॉल कर लिया है, अब इसको रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं इस लुक में क्या चेंज आता है। मैंने दबाया रिफ्रेश का बटन और ये देखिए गाइस, यहाँ पर आपका लुक पूरा ही चेंज हो गया है, जो क्योंकि अब हमारा जो लुक है वो इस थीम के अकॉर्डिंग आ रहा है, एस्ट्रा थीम के अकॉर्डिंग आ रहा है। पहले जो थीम थी वो डिफरेंट थी, अब हमने थीम चेंज कर ली है। ठीक है, तो ये आपको थीम इंस्टॉल करनी है। दूसरा काम आपको करना है plugin इंस्टॉल करना है। plugin में अभी जो plugin इंस्टॉल करना है वो हमें करना है एलिमेंटर। उसके लिए आपको जाना है अगेन अपीयरेंस के नीचे आपको दिखेगा plugin, plugin पे आपको दिखेगा ऐड न्यू, ऐड न्यू पे क्लिक कीजिए। ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे तो आपको वही सेम प्रोसेस है। यहाँ पर आपको सर्च में जाना है, राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं सर्च, और यहाँ पे आपको सर्च करना है एलिमेंटोर। स्पेलिंग आप देख सकते हैं E L E M E N T O R. ये एलिमेंटोर plugin क्या काम आएगा आप देख सकते हैं, 5 मिलियन से ज़्यादा इसके इंस्टॉलेशन है अभी तक। ये क्या करता है plugin मैं आपको बता देता हूँ। ये plugin आपकी हेल्प करता है website को बिल्ड करने में, यानी छोटे-छोटे जो एलिमेंट होते हैं आप देखते हैं website में, इमेजेस डालने में, टेक्स्ट डालने में, तो ये आपको हेल्प करेगा। और ये ड्रैग एंड ड्रॉप में सबसे पॉपुलर आप कह सकते हैं पेज बिल्डर है, यानी जो पेज को बिल्ड करता है, website बिल्डर plugin है जो हम पॉपुलरली यूज करते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका पेड वर्जन भी है पर वो हम यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर बटन दिया हुआ है इंस्टॉल नाउ, इस पर क्लिक कीजिए। इंस्टॉल नाउ पे जैसे ही आपने क्लिक किया ये इंस्टॉल हो रहा है, इसको होने दीजिए। दोस्तों अगर आपने इस सीरीज की बाकी वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखा है, आप जाके देख सकते हैं। शुरू से देखिए ताकि आपको सारी वीडियो समझ में आए। देखिए यहाँ पर ये इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्लिक करना है एक्टिवेट पर, और जैसे ही आप एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे ये plugin हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल और एक्टिवेट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा आ रहा है वेलकम टू एलिमेंटोर। इस स्क्रीन से हमें कोई ज़्यादा मतलब नहीं है, हम इसको क्रॉस कर देते हैं। तो इस तरह से हमने दो चीज़ें इस वीडियो में सीखी।
फर्स्ट, कैसे थीम को इंस्टॉल किया जाता है। जो थीम हमने यहाँ यूज़ की उसका नाम था एस्ट्रा, A S T R A। और दूसरा, कैसे प्लगइन को इंस्टॉल किया जाता है। जो प्लगइन हमने इंस्टॉल किया उसका नाम था एलिमेंटोर, जो कि हमारी website को बिल्ड करने में काम आएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो जो WordPress सीखना चाहते हैं, जो website बनाना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं website डिजाइनिंग में। चैनल को सब्सक्राइब कर लो सो दैट किसी भी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप मिस ना करो। Thank you so much, have a nice day, take care.